दोस्तो आज बात करने वाले हम Canon R10 के बारे में बहुत टाइम से मैं वेट कर रहा था आज फाइनली मैं आ गया हूँ अभी Canon Image Square जैपुर में और एक बार फिर मेरे साथ में है मुकेश जी और आज ये कैमरा यहाँ पर अवेलेबल था तो मैंने गा जल्दी से इसका First Hand Review जो है वो करें तोड़ा Image Quality थोड़ी इसकी Video Quality चेक करें और क्या खास फीचर है किन लोगों के लिए एक कैमरा है किस प्राइस में आ रहा है और क्या इसके अंदर आपको फीचर मिल रहे है क्या बेनेफिट होगा इस कैमरा को लेने का वगेरा वगेरा तो इस वीडियो को चोड़के कहीं मत जाएगा Welcome back to my channel friends, this is Manish Saksena, let's get started So first, Mukesh Ji thank you so much for inviting us, now tell us one thing, R10 is available today, I will show you a little close-up that you haven't seen So you can see this close-up shot, it is very big, I mean I am from the first experience, so you can see how deep the grip it is, it is a very good grip One thing Mukesh Ji note, its size is very compact, it is very small size and very lightweight So what's the difference, tell us about it? Sir, this is a Canon's most compact camera, it is 380g approx without battery memory card, and 430g, it is battery plus card approx So overall, you get 430g approx, so it is very lightweight, it is very good, it is light And here you can see the buttons are very good, here you can see a command dial, here you can see a recording button This is on-off switch, this is on-off switch, and here you can see the screen, what size is the screen? This is 7.5cm and 1.04 million dots And there is a full variable, 360's display, you can see how you can see it routed, whatever you want to shoot बेटर, क्या खास वीचर्स है, कितने मेगापिक्सल का है, सर्च यह 24.2 मेगापिक्सल है, जो इसके अंदर अभी बेस्ट है, वो एक तो 4K 60 फ्रेम तक आपको मिल रहा है, क्रॉपिंग पे भी मिल रहा है, और 4K 30 फ्रेम पे, 6K कलर सेंप्लिंग वाला, कनवर्ट करके आपको 4K 30 फ्रेम में कलर्स देगा हो, तो यहां पर आप निकाल पाओगे दोस्तों, 4K 60 फ्रेम पे, यह विद क्रोपिंग के साथ आता है, और आप HDR PQ के अंदर में के अंदर और एक चीज़ मुझे यह बताईए, यह नई चीज़ देखने को मिल रहा है यहां पर, थोड़ा मैं देखता हूँ मेरा कैमरा मैं को यह अदर जा के कीज़ देन देखता हूं यह, यह अदर बतन्स नहीं यह ए तरी का कहता हूं, आपने अधर नंवयल और सबन। करने का इसकी अंदरvida यह अंदर प्रशूपकेश का इसकी देखने को यह टियर 18-45 kit lens के साथ आपको मिल रहा है R10 और दूसरा जो lens है इसका यह है आपका 18-150 mm के साथ में है तो यह दो नए lens इंट्रड्यूस किया है Canon ने आप देख पा रहे हैं तो आप अपनी जरौत के साफ से जो है आप यह lenses चूज कर सकते हैं अब यह बताईए इसके अंदर इसका आटो फोकसिंग क्या है मितलब क्या टेकनीक कॉन साथ जैसे आर सेवन के अंदर था अपना क्या क्या था दूएल पिक्सल आटो फोकस टू तो इसमें भी सेम है वही सीमोस सेंसर है ड्यूल ओटो फोकस वाला बहुत फास्ट फोकसिंग है उसके अंदर जो सीमोस ड्यूल ओटो फोकस जहां से आ गया तो वहां पर एनिमाल स्पोर्ट फोटोग्राफी वगर आप कर रहे हैं तो बहुत फास्ट कम करेगा आपका फोकस तो इसमें भी आपको मिल जाता है अनिमल डेक्शन अपना वीकल डेक्शन इसके अंदर अपना जो हीमान है पहां पीपल डेक्शन पुरा एन आई आइ अटो फोकस तो इसके भी हम थोड़े से सेंपल पिच्छ लेके देखेंगे यहां पर क्योंकि अभी जैपुर में किस तरह से दिखता है और बहुत अरहे लोगों कि सरफ आटेन के बारे में तोरग सबता है एक तो यह प्राइं इसका और किश का दो लेंस साथा एक लेंस साथा या क्या अद Ham Noah कमिनिस यह तो आता नियुक्ड या तो आप 1845 lens के साथ ले सकते हो या फिर body body आप ले सकते हैं अच्छा यह option भी एक खाली body लेना है तो एक बार फटा फट जारा तीनों का बताजिए फिर आगे की बात करेंगे सर बाडी की price है इसकी 80,995 और 1845 lens के साथ 90,995 और आप जब 18150 lens लेते हैं तो इसके अंदर आपको 117,995 में MRP है जो भी best price होगा वो अपने store पे हो जाएगा सर यहां पर अगर customer आते हैं पुरा तो वो अपने हिसाब से आप जो भी discount बन पड़ेगा देगे अच्छा आप एक चीज मुझे बता रहती वीडियो शुरू करने के पहले कि आजकल क्या e-catalog का है वो भी आप थोड़ा सा बता दीजे फिर आपन आगे बात करते हैं यहां पर कुछ आपने मुझे दिखाए था यह क्या चीज है यह आप तो आप तो बताईए यह क्या ची अब दिखाए तो इसे पॉस करेंगे तो उसारे डाउनूड कर पाएंगे तो दोस्तों कानन के अगर आपको जो भी प्रोड़ट के बारे में करना तो यहां सिकन करें जए वीडियो को कॉस करके कि कतम होने के बाद नॉट नाव और आप यहां से स्कन करके आप सारे पढ़ से लिए तो यह आप नॉर्मले वैडिंग्स में भी उसमें ले सकते हैं या स्टूडियो वाले जो पास्पॉर साइ्ज फोटो उनके ली ले सकते हैं ट्रैविलिंग के लिए बहुत बैस्ट है इसके लावा जो बैस्ट इसमें भी फीचर साया है एक तो लो लाइट के इसकी जो है फोटो के इंदर 32,000 है और वीडियो के अंदर 12,800 और नेटी यए ऑफे 11,200 चला जाता है और 25,600 इशना जाता है टशा एक चीज उर जो बहुत important है काफी लोग पूछे है बिकॉस इस अब्रडर इसका जो इसका जो पर 15 क्लिक देता आपको एक सेकंड के अंदर और इलक्ट्रिक पर 20 फ्रेम तक चला जाता है जैसे कि R10 में बात करें थे आपने पर 30 फ्रेम टेंट इसम23 फ्रेम है तो अगर आप एक अच्छी कामरा ढूंड रहे दोस्तों अभी 2022 में एक सही बजट के अंदर with good features के साथ तो I think R10 एक सही मतलब अंडर 1 lakh में आपको approximately 1 lakh में आपको एक अच्छा आपको मिल रहा है इसका EVF और क्या है कितने मिलियन डॉट्स का EVF है यह है 2.36 मिलियन डॉट्स का है जो बहुत अच्छा आपका viewfinder में colors वगर आपको बहुत solid दिखते हैं जब आप viewfinder के अंदर दिखते हैं तो दोस्तों mirrorless camera के अंदर जो है EVF is very very important क्योंकि जब आप viewfinder से खाली मुझे जो चीज ठीक नहीं लगी वो यह यहां पर तोड़ा सा rubber टाइप है यह थोड़ा मेरे को पसंद नहीं आया grip बहुत अच्छी लगी buttons का placement बहुत अच्छा है और चूंकि इसमें आपको vari angle पूरा यह आपको screen मिल रहा है वो मुझे काफी अच्छा लगा info button यह बटन यहां चोटे चोटे दिये हूँ है जो कि आपको operations जब आप use करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा नहीं कि तोड़ा सा camera जो है वो unfriendly है तो आपको ऐसा लगेगा कि बिलकुल आपने आज camera खरीदे और आज ही आप सारे features इसमें यूज कर पाएंगे autofocus इसमें बहुत ज इसमें बना सकते हैं सो फिरम तक इसके अलावा एक features इसके अंदर जो है joystick दिये हुई है आपको जिससे आप focus वगर के लिए shifting कर सकते हैं एक इसके अंदर जो बिलकुल latest function आया है वो video के अंदर आया है जो कि आप menu में जैसे जाते तो digital zoom का इसमें फंक्शन दिया हुआ है आप एपरोक्स बढ़ा सकते हैं उस टैली को और इसके अलावा एक lens इसका lock भी दिया हुआ है तो आप थोड़ा सा tightly पुछ करेंगे तो lock open हो जाएगा इसके बाद lens फर करेगा आपका तो यह चीज है अचा अब एक जो सबसे इंपोर्टेंट सवाल आता है वह तो अब हम एक फोटो लेकर देखेंगे इसकी और एक वीडियो का सैंपल भी बट एक जो मेरा एक सवाल है वह बिकास यह दो नए lens अभी इंट्रद्यूश के है कैनने अब मालीजी को यह को यह क्य कैमरा खरीता है वाट अबाट अधर लेंसे अर्फ लेंसे चुहें वह हम इसके संग यूश कर पाएंगी तो उसमें वह 1.6 अब मतलब 85 mm लेंस यूश कर रहे है तो वह करी 135 अबरोक्स तो अगर दोस्तों आप अगर यह कैमरा लेने की सोच रहे हैं तो अगर दोस्तों आप अगर आपको कुछ RF लेने हैं इसके साथ में अगर यह आपको लेंसे मान लिजिए अगर आपको थोड़े अच्छे और लेने तो आपको थोड़े अच्छे और लेने तो आप असानी से इसमें इंवेस्ट कर सकते हैं बड़ी ध्यान रखिए जो क्रोफटर है वो 1.6 के अगर उतना इमें की फोकल लेंट आपको मिलेगी बट यू कन यू अल तोस लेंसे राइट क्या वारंटी है दो साल के वारंटी है साथ फिजिकल और वोटर डेमेंस ना हो आपकी इंटरन कुछ विए तो चलिए इसका अब एक सेंपल फोटो देखते हैं की कलर साइंस कैसी आपको फोकस जो है थोड़ा accurate मिले और देखते हैं लो लेट के अंदर किस तरह से पर्फोर्मेंस आ रही है इसकी तो लेता है चलिए पहला पिक्चर नवीन जी का नवीन जी जो है यहां वीडियो डिपार्टमेंट के अंदर है तो आप मुझे बताईए का पिक्चर कैसी लेता है यहां फर और मैं देखांके की स्कृरिन काफी सेनसिटिव है तो आप देखे डिखे लो लेक्ट पाउर पर मुझे कैसी लेड थे एक पिच्चर में हम एक मैने कुई से के देखा लेते हैं देखिए सतरह से और यहां पर देखते हैं कि पिच्र हमें अभी आप देख पर नहुना जो वेट है और जो छोटा सा लेंस है तो भाई उसके साब से ये क्यामरा एक किसी भी बिगनर या किसी भी एमाचुर फोटोग्राफर के लिए काफी अच्छा रहेगा और अब देख पार एक पिचर और एले पर चली जल्दी से तो अब दूर आता हूं देखते हैं पिचर कैसी मिल रही है और इस सारी पिचर जो है दोस्तो मैं ISO 2000 पर ले रहा हूं तो आप मुझे करके बताएगे कि लो लाइट परफोर्मेंस कैसी लगी आपको इसकी चली मुकेश अब बात करते हैं जब आप वीडियो की तो वीडियो का आप कुछ फीचर बतायते हैं वो टैली जूम वाला हो क्या था मता पूर जी सर वो डिजिटल जूम है वो आपको वीडियो मोड के अंदर मिलेगा जैसे कहीं फोटोग्राफर से वगरा रहते हैं ब्लोगर वगरा उ 45 मेंने maximum यहां टैली करऊ है जैसे कि आप देख पा रहे हैं रहा है जैसे किलिक करेंगे तो यहां से अपनी maximum length 10x अपने जूम मिल रहा है यहां 10x तक आपको जूम मिल रहा है आप यहां आप से यहां पर फोकस करके आप जहां भी आप फोकस करें और यह रिकोर्ड कर सकते यह रिकोर्ड शुरू हो गया सर आपका तो आप असानी से इस कैमरा के साथ व्लॉगिंग कर पाएंगे जैसे कि मैंने आपको बता है इसके अंदर आपको मिल रहा है पुरा फ्लेप आउट स्क्रीन तो वह काफी अच्छा है और अच्छी खासी जो कलर्स जो है मुझे काफी अच्छे लग रहा है और यहां पर मैं द तो आप देख पा रहे हैं यह जो है इसका ओवर ओल वीडियो का परफॉर्मेंस है मुझे कमेंट करके बताएगे का आपको इसका वीडियो का परफॉर्मेंस कैसा लगा तो अभी तक तो अच्छा लगा बट एक बर हमको आर-7-8-10 जरूर दो तो मैं एक थोड़ा मॉडल क आपके साथ में शूट करके देखेंगे अभी 8-10 जिन हूँ यहां पर मैं तो जब भी टाइम मिलेगा तो एक डिटेल रिव्यू बनाते है इसका ताकि ओडियंस जो अपने सब्सक्राइबर से उनको पता चलेगा अच्छली फील्ड पर कैसा परफॉर्म कर रहा है बट सो अभी तक परफॉर्मेंस मुझे अच्छी लगी साइस बहुत प्यारा लगा हलका फुलका है अब एक चीज और मेरा क्वेशन इसका बैटरी लाइफ के बारे में बाता है कौन सी बैटरी उस होती है और क्या बैटरी लाइफ साथरा है जो करिब करिभी आपके डाइसों से तेन सो किलिकिंग देता फोटो के अंदर एक घंटा एपरोक्स वीडियो के अंदर आपका चल जाएगा और दूसरा क्या है इसके अंदर आप दो गटे तक चंटियूनिस वीडियो रिकोर्ड कर सकते हैं दो गटे अंटे मतलब अपन ऐसा नहीं कि पूरा कर सकते मैक्सिमम तो रिकोर्ट 29.59 से करेगा बट दो हंटे तक हीटिंग प्रोब्लम बिल्कुल नहीं होगी इसमें अवर हीटिंग का जैसे अर फाइव और शुरू में उस तरह का तो कोई चक्कर है कि नहीं है तो दोस्तों यह था आज कैनल R10 का जो हमने थोड़ा सा फर्स्टेंड जो टेस् कित लेंगे आप कोईसा भी 18-150 के साथ या 18-45 के साथ आपको बॉड़ी मिलेगी लेंस मिलेगा आपको चार्जर बैटरी चार्जर केबल मैनुवल बुक और वारंटी कार्ड और एक की बेल्ट स्टिप बैग बैग कुछ नहीं है प्राइस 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 इतनी बड़ तो इस्टोर के मैनिजर की तरफ से जोगी है मतला अधर वाइस ओफिशली ऐसा कुछ नहीं है तो थैंक्यू सो मच मुकेश जी आपने हमें वक दिया और दोस्तों आपको कैनन आटन कैसा लगा लुक वाइस, मॉडल वाइस, फीचर वाइस आपको कैसा लगा मुझे कमेंट